Hello friends, welcome to our official channel the goal achiever. मैं राम कुंवर कर्ण आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब के official channel the goal achiever में। जैसा कि आप लोग को स्क्रीन पे दिख रहा होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। वन नेशन वन स्टैंडर्ड के तहत एक काफ़ी बड़ी न्यूज़ बन के आई है जो काफ़ी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। एक राष्ट्र एक मानक मिशन। तो क्या है ये न्यूज़, ये हम लोग जानेंगे। सबसे पहले यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये वन नेशन वन स्टैंडर्ड क्या है, एक राष्ट्र एक मानक मिशन क्या है, तो इसके बारे में सबसे पहले हम लोग जान। ए, जैसा कि आप लोग को स्क्रीन पे दिख रहा होगा, एक राष्ट्र एक मानक अभियान one nation one standard mission जो है वो पहली बार सितंबर 2019 में इसके बारे में विचार किया गया था। और इसका काम क्यों किया गया था कि देश में उत्पादों की जो गुणवत्ता है, स्टैंडर्ड है, उसको सुनिश्चित करने के लिए एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना की तर्ज पे, यानी कि one nation one ration card के योजना के तहत के तर्ज पे उसी के जैसा ये मिशन की परिकल्पना की गई थी। और इसमें क्या गया था, इसका जो उद्देश्य था, जो प्रचलित विभिन्न मानकों को भारतीय मानक ब्यूरो के साथ संबद्ध करना, यानी कि BIS, bureau of Indian standard के तहत इसको संबद्ध करना। अब एक राष्ट्र एक मानक मिशन का के अभियान के तहत ये इसकी जो परिकल्पना 2019 में की गई थी, ये इसलिए की गई थी, चाहे वो रिसर्च के फील्ड में हो, चाहे इंडस्ट्रीज़ के फील्ड में हो, चाहे लेबोरेटरी के फील्ड में हो, हर क्षेत्र के लिए जो काम कर रहे हैं, जो रिसर्च का काम कर रहे हैं, उनका जो स्टैंडर्ड है वो एक मानक तय कर दिया जाए कि उस उस लेवल का, उस स्टैंडर्ड के वो काम करें, और अगर उनको कुछ भी प्रॉब्लम हो रही है तो उसकी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सहायता करेगा। और इस मिशन के तहत वर्ल्ड क्लास स्टैंडर्ड को हम लोग मेंटेन कर पाएंगे और हमारे जो देश में इकोनॉमी में काफ़ी चेंजेस आएंगे, इकोनॉमी में बूस्टअप होगा और बहुत सारे जो वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज़ हैं, वर्ल्ड क्लास स्टैंडर्ड फैसिलिटीज़ का हम लोग लुत्फ़ उठा पाएंगे। तो इसी के तहत एक राष्ट्र एक मानक अभियान के तहत एक राष्ट्र एक मा, एक राष्ट्र एक नेशन, एक राष्ट्र एक मिशन के तहत, एक मानक मिशन के तहत भारतीय रेल के संस्थान research design and standard organisation, that is R D S O, R D S O ये का फुल फॉर्म है research design and standard organisation, जो, जो एक ऑर्गेनाइजेशन है जो रेलवेज़ के लिए काम करती है, जो मिनिस्ट-, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़ के अंडर आती है, जिसका हेडक्वार्टर लखनऊ में है, जो रेलवेज़ के लिए काम करती है, वो बीआईएस के द्वारा यानी कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के द्वारा एसडीओ, पहला एसडीओ संस्थान घोषित हो गया है। पहला एसडीओ संस्थान घोषित हो गया है। एसडीओ का फुल फॉर्म होगा standard developing organisation. Standard developing organisation की मान्यता बीआईएस के द्वारा इसे मिल गई है।
किसे मिल गई है? तो आरडीएसओ के, आरडीएसओ को, जो कि रेलवेज के लिए काम करता है, research design standard and organisation को ये मान्यता मिल गई है। ये और ये पहला ऑर्गेनाइजेशन है भारत का जिसे ये मान्यता मिली है, तो इसलिए भी ये इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है कि R D S R D S O को ये जो मान्यता मिली है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये मान्यता किसने दी है? तो बी I S ने, जिसका full form bureau of Indian standard होता है। ज़रा हम लोग बी I S के बारे में थोड़ा सा पढ़ते हैं। ये आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये आर डी एस ओ ये द हिंदू का है, ये आर डी का मैंने ये लिया है। आर डी एस ओ को ये पहला संस्थान बन गया है जिसको S D O one, one nation one standard के तहत एस डी ओ की मान्यता मिली है। और ये किसने दिया है? बी I S ने दिया है। और आपको फिर से याद रखना है, एस डी ओ का फुल फॉर्म है स्टैंडर्ड डेवलपिंग ऑर्गेनाइजेशन, और इसको हिंदी में मानक के विकास संगठन भी कहते हैं। अब हम लोग थोड़ा सा बी I S के बारे में जानते हैं। बी I S क्या है? यह एक मात्र उपभोक्ता मामला मामले खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय भारत सरकार के तत्वाधान में कार्य करता है। ठीक है, बी I S क्या करता है? वस्तुओं के मानकीकरण यानी कि ऑथराइज्ड करता है, अंकन, चिन्ह, चिन्हांकन और गुणवत्ता प्रमाण, मतलब आप समझ लो कि उसको सर्टिफाइड करता है कि जो ये गुणवत्ता की जो सर्टिफिकेशन देता है वो बीआईएस काम करता है। और बीआईएस की स्थापना जो है वो बीआईएस एक्ट 2016 के तहत की गई थी। और आपको दो तीन चीज़ याद रखना है कि बीआईएस का full form bureau of Indian standard होता है, जो मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के अंडर काम करता है बीआईएस। और इसकी स्थापना जो है बीआईएस, बीआईएस एक्ट 2016 के तहत की गई थी। और ये जो काम करना जो है ये 23 दिसंबर 1986 से इसने काम करना प्रारंभ कर दिया था, ये प्रभाव में आ गया था। और बीआईएस का जो हेड क्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है और इसके जो अध्यक्ष हैं वो पीयूष गोयल है। और बीआईएस के जो भी अध्यक्ष होते हैं वो उपभोक्ता और खाद्य वितरण मंत्रालय के जो मंत्री होते हैं वही <clears throat> sorry friends वही होते हैं। और अभी प्रेजेंट में जो फूड कंज्यूम उपभोक्ता मामले और खाद्य सार्वजनिक वितरण मंत्रालय का जो प्रभार है वो रामविलास पासवान जी के मरने के बाद, उनके डेथ के बाद पीयूष गोयल को दे दिया गया है। उनके निधन के बाद पीयूष गोयल को दे दिया गया है। और एसडीओ का आपको दो तीन चीज़ याद रखना है कि बीआईएस क्या है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, और इसके जो अध्यक्ष है वो पीयूष गोयल हैं। आरडीएसओ क्या है, ये research design and standard organisation है जिसका हेडक्वार्टर लखनऊ में है और ये मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज के अंदर काम करता है। और एसडीओ, एसडीओ आपको याद रखना है मानक के विकास संगठन, एक राष्ट्र और एक मानक के लक्ष्य को पूरा करने के लिए बीआईएस ने एक जो योजना शुरू की है बीआईएस और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, जिसके तहत किसी भी संस्थान को क्या करते हैं, ये पहले उनके मानकों की जांच करते हैं कि उनके मानक निर्माण प्रक्रियाओं की समीक्षा के बाद उनको वो एसडीओ का सर्टिफिकेशन देते हैं, जिसके तहत रेलवेज़ के के लिए काम करने वाले आरडीएसओ को इन्होंने पहला संस्थान आरडीएसओ बन चुका है जिसको बीआईएस का सर्टिफिकेशन मिला है। और ये वन नेशन और ये एक वन नेशन वन स्टैंडर्ड के तहत इसे दिया गया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट था एक राष्ट्र एक मानक मिशन के तहत, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आपको दो तीन चीज़ इसमें पॉइंट आउट करना है जिसको आप ताकि याद रख सके और एग्जाम में डेफिनेटली इससे एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। Thank you for watching, keep watching our videos.